हेलो फ्रेंट्स, वेलकम् टू माई चैनल, आज हम सिखेंगे फ्रेक्शंज, तो यह फ्रेक्शंज क्या होता है, पहले मैं आपको इन्टोड़क्शन दे देती हूं, फ्रेक्शंज इस ए पार्ट ओफ ए होल, फ्रेक्शंज आर इन दा फॉर्म पीक्यू, फ्रेक्शन का फॉ ले सकते हैं Q, तो Q is not equal to 0, और दे डिजिट एबब दे होराइजन्टल लाइन is called the numerator, जो यह होराइजन्टल है और उसके उपर का जो नमबर होता है, जैसे यहाँ उपर का नमबर P है, तो इसे कहते हैं हम निउमारेटर, और जो निचे का नमबर होता है, वो देनोमिनेटर कहलाता है, जैसे मैं आपको यहाँ एक एगसंपल दे देते हूं, जैसे यह एक नमबर है, जैसे 5 बैइ 9, तो यह जो 9 है, इसे हम कहेंगे डेनोमिनेटर, और जो उपर है उसे हम कहेंगे numerator और जो 9 है यहां वो 9 equal to not equal to 0 तो जो 9 है वो not equal to 0 होगा तो मैं और एक example दे देती हूं जैसे 7 by 12 जो यहां 7 है उसे हम कहते है numerator और जो 12 है उसे कहते है denominator लेकिन 12 हम लिखेंगे not equal to 0 12 का value कभी भी 0 से same नहीं होगा equal to नहीं होगा तो आप हम देखेंगे fractions fractions कितने प्रकार के fractions are of 6 types यह जो fraction होता है यह 6 type का होता है जैसे पहला होला है proper fraction proper fraction यह proper fraction क्या होता है तो आप देख सकते हैं मैंने यह लिख लिए proper fraction a fraction where the numerator is less than the denominator जहां numerator जो है वो चोटा होगा denominator से जैसे मैंने यहां यहां एक fraction लिख लेती हूं जैसे 7 by 10 तो यहां numerator है 7 और denominator है 10 तो जो numerator है वो denominator से चोटा है इसलिए इसो कहते हैं हम proper fraction और एक ग्जाम्पूल मैं दे देखेंगे जैसे 12 by 20 तो यह भी proper fraction है क्योंकि इसका denominator बड़ा है और numerator चोटा है जब numerator चोटा होगा और denominator बड़ा होगा तो अब इसे हम कहेंगे proper fraction आब है improper fraction एक फ्रेक्शन होयार दा numerator is greater than the denominator जहां numerator बड़ा होगा लेकिन denominator चोटा होगा उसे कहते हैं improper fraction जैसे यहां आम लिख लेते हैं 10 by 6 तो यहां आम देख सकते हैं कि यहां numerator जो है वो बड़ा है और denominator जो है वो चोटा है तो इसे आम कहेंगे improper fraction तो मैं आपको और एक दिखा देते हूं example जैसे 18 by 5 तो यहां हम देख सकते हैं numerator बड़ा है और denominator चोटा है तो इसे हम कहते हैं improper fraction तो पहला हुआ जिसका numerator चोटा होता है और denominator बड़ा होता है उसे कहते improper fraction तो आप है mixed fraction a fraction which is a combination of a whole number and a proper fraction जो combination होगा एक whole number का and a proper fraction तो आपको पता ही होगा for example मैं आपको दिखा देते हैं आपको पता ही होगा proper fraction क्या होगा जो मैंने पहले ही आपको details में कह दिया था तो proper fraction है 7 by 10 जिसका numerator चोटा है और denominator बड़ा है और whole number जैसे कोई भी whole number आप ले सकते हो जैसे मैं यहां ले लेती हूं 1 तो यह हो गया mixed fraction a fraction which is a combination of a whole number यह whole number है 1 7 by 10 तो मैं और एक example दिखा देते हूं आपको जैसे आप यहां लेख सकते है whole number 2 और proper fraction लेख सकते है 3 by 5 तो यह होगा एक mixed fraction और एक मैं दिखा देते हूं जैसे है 3 जो है whole number और 9 by 10 जो है proper fraction तो यह होगा mixed fraction तो mixed fraction होता है combination of a whole number and a proper fraction जैसे यह whole number यह proper fraction अगला है हमारा like fraction तो यह like fraction क्या होता है तो like fractions आप है like fraction like fraction क्या है set of fractions having same denominators तो जिसका denominator सेम होगा तो जैसे मैं है एक्जाम्पल दे देते हूं आपको 2 by 10 5 by 10 7 by 10 11 by 10 12 by 10 तो a set of fraction having same denominator तो आप देख सकते हैं यह सबका denominator सेम है तो इसे कहते हम like fraction जब सबका denominator सेम होगा तो हमको हम इसे like fraction कहेंगे तो अब है unlike fraction unlike fractions unlike fractions क्या है a set of fraction having different denominators तो इसका opposite होगा a set of fractions having different denominators different denominators तो unlike fraction है a set of fractions having different denominators जिसका denominator सेम नहीं होगा उसे कहते हैं unlike fraction जैसे हम लिक लेते हैं यहां सेवन बाइ 12 नाइन बाइ 10 5 by 4 6 by 8 8 तो यह देख सकते हैं मैंने यहां लेक लिया तो यूनिट फ्रेक्शन क्या है fractions having 1 as their numerator जिसका निउमरेटर हर वाक होगा उसे कहते हैं Unit Friction For example, मैं लेख ली थी हूँ 1 by 5, 1 by 4, 1 by 10, 1 by 8, 1 by 7 और जो भी है जैसे यहां सब के numerator 1 है तो हमें इसे कहेंगे unit fraction जब numerator 1 होगा तो उसे हम कहेंगे unit fraction 1 जैसे 1 by 5, 1 by 4 आप दिख सकते हैं सब के उपर 1 है numerator 1 by 10, 1 by 8, 1 by 7 तो मैं लास्ट आपको यह कहता हूँ यह जो उपर का number होता है जैसे मैंने लिक ले 1 by 5 इसे कहते है numerator और इसे कहते denominator यह जनना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है तो friends hope आपको समझ में आ गया यह ता मेरा introduction chapter of fraction तो please subscribe my channel और देखिये देर सरामेट्स थेंक यू